Hello and welcome back साथियों, मैं JUGAL ARYA आप सभी का एक बार और अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आज का विषय मैं लेकर आया हूं भूगोल, जो भूगोल के संपूर्ण अध्याय हमारे सात अध्याय, उन सातों अध्याय को मैं कवर करवाने वाला हूँ। यहाँ पर इसके पहले वाले वीडियो में मैंने इस भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपके कवर करवाए हैं और आज मैं अध्याय एक जो भूगोल के अंदर संसाधन एवं विकास है उसको कवर करवाने वाला हूं। तो संसाधन एवं विकास में से आपके दो ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं और एक दो अंक का प्रश्न आने वाला है। तो मैंने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पहले ही कवर करवा दिए हैं। अब मैं केवल आपको जो दो अंक में पूछे जाने वाले most important and important question आपको कवर करवाने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपका भूगोल जो सामाजिक विज्ञान का एक चैप्टर है, पूरा का पूरा इकाई है समकालीन भूगोल, वो पूरा का पूरा कवर हो जाए। मैं इसमें आपको बताने वाला हूँ किसमें से कितने अंक के भी क्वेश्चन आने वाले हैं। तो पहला वाला क्वेश्चन हम देखते हैं, तीन राज्य के नाम बताइए जहां पर काली मिट्टी पाई जाती है। तो तीन राज्य हमारे, एक महाराष्ट्र, गुजरात एवं मध्य प्रदेश, ये तीन राज्य हैं जहां पर काली मिट्टी पाई जाती है। अगला वाला देखते हैं, इसकी जो मुख्य फसल है इसमें कपास उगाई जाती है। पूर्वी तट ने, पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है, इस प्रकार की मृदा की विशेषता बताएं। तो पूर्वी तट की डेल्टाई मृदा में जलोढ़ मृदा पाई जाती है और केवल हमें इसकी दो विशेषता बतानी क्योंकि इस पार्ट में से दो अंक का आने वाला है। जलोढ़ मृदा अधिक उपजाऊ होती है तथा जलोढ़ मृदा पोटास, फास्फोरस और चूनायुक्त होती है। फिर अगला देखते हैं, पहाड़ी क्षेत्रों में, जो पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन की रोकथाम के लिए क्या-क्या कदम उठाए जा सकते हैं। तो नंबर एक, सीढ़ी नुमा, सीढ़ी स्टेप बाय स्टेप खेती कर कर, ये भी हम लिख सकते हैं इसमें, और स्वच्छ रेखा समांतर हल चलाने पर। अब, अब यहाँ पर इसका सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, इसका जो पार्ट इसमें से आने वाला है, जो दो अंक में आने की इसकी संभावना है, जैव एवं अजैव। तो जैव घटक क्या होते हैं, जैव संसाधन, उनके उदाहरण भी देने हैं। तो जिन संसाधनों की प्राप्ति जीवमंडल से प्राप्त होती है, मतलब जिनकी बात करते हैं सजीव, वहाँ सजीव होते हैं और जिनमें व्याप्त होते हैं, उदाहरण के लिए मनुष्य, वनस्पति, जगत, प्राणी, मत्स्य, जो जीवन संभव होता है वो जैव जगत, अजैव, वे सारे संसाधन जो निर्जीव वस्तु के बने होते हैं, जिनमें जान नहीं होती है, वो अजैव संसाधन कहलाते हैं, जैसे जल, ऊर्जा, सौर, पवन, जीवाश्म ईंधन। अब यहाँ पर हम देखते हैं संसाधन। संसाधन क्या है? हमारे पर्यावरण में उपलब्ध वे सभी वस्तुएं जो हमारे लिए उपयोगी होती है वो संसाधन कहलाते हैं। हवा, पानी और मिट्टी ये संसाधन का एक उदाहरण है। यहाँ पर इन क्वेश्चनों को मैं इस प्रकार से बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से कितने अंक के आने वाले हैं, तो छोटे-छोटे अंक के तो इसी में छोटे-छोटे प्रश्नों को कवर करवाने वाला हूँ। चौथा वाला देखते हैं, नवीनीकरण संसाधन क्या है? तो वे संसाधन जो प्राकृतिक में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं और कभी समाप्त नहीं होते हैं, वो नवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं। जैसे हवा, सौर ऊर्जा, मतलब इनका उपयोग करने के बाद पुनः ये उत्पादित हो सकते हैं, वो नवीनीकरण स्रोत कहलाते हैं संसाधन। और अनवीनीकरण, जिनका एक बार उपयोग कर लिया जाता है, लंबे समय तक उपयोग के बाद ये समाप्त हो जाते हैं और पुनः प्राप्त नहीं होते हैं, अनवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं, जैसे जीवाश्म ईंधन, धातु आदि। ये हमारा हो गया। अब दो अंक का प्रश्न, जिसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, अब मृदा के बारे में पढ़ते हैं। तो मृदा संरक्षण, मृदा संरक्षण क्या है? मतलब मृदा का कटाव या बहाव को रोकना या उसे प्रदूषित होने से बचाना, वो संरक्षण कहलाता है। तो मृदा से आशय है मिट्टी, और मिट्टी के बहाव को रोकना और उसे दूषित होने से बचाना, मतलब गंदा होने से बचाना, वो मृदा संरक्षण कहलाता है। अब मृदा अपरदन मतलब मृदा का कटाव जो होता है बारिश के कारण, उसे कैसे रोकें? नंबर एक, वृक्ष लगाकर। नंबर दो, वृक्ष की कटाई पर रोक लगाकर, और सीढ़ीदार खेती या पशुचारण को रोककर। ये यहाँ पर आपको दो पॉइंट याद करने हैं क्योंकि इस पार्ट में से दो नंबर का प्रश्न आने वाला है। यहाँ पर मैंने बांगर और खादर भूमि दी है, इसमें मोस्ट टाइम पे प्रश्न है ये। बांगर और खादर भूमि के केवल दो पॉइंट याद करने क्योंकि इस पार्ट में से दो अंक का प्रश्न आने वाला है। तो बांगर भूमि यहाँ उत्तरी उच्च मैदान की भूमि है और यहाँ उत्तरी निचले मैदान की भूमि। अब जो ऊंची है तो यहाँ पर वर्षा का जल नहीं पहुँच पाता है और यहाँ तक ये निचली भूमि है तो यहाँ पर वर्षा का जल पहुँच पाता है। तो ये आपको दो पॉइंट ऐसे याद करने हैं। अब ऊर्जा के नवीनीकरण और अनवीनीकरण स्रोत मैंने अभी आपको ऊपर वाले प्रश्न में समझा दिया, वैसा का वैसे ही प्रश्न है कि वे संसाधन जो उपयोग के बाद पुनः प्राप्त हो जाते हैं, नवीनीकरण और अनवीनीकरण उपयोग लगातार उपयोग करने के बाद समाप्त हो जाते हैं, ये वो का वही प्रश्न रिपीट यहाँ पर कर दिया है। मानव संसाधन क्या है? किसी भी देश के विकास के लिए मानव संसाधन की भूमिका बड़ा प्रश्न है, लेकिन इसको छोटा बनाना है। मानव संसाधन से आशय है मानव शक्ति का उपयोग। किसी भी देश का महत्व संसाधन निवास, उसके निवासी देश के नागरिक शिक्षित, कुशल, स्वास्थ्य एवं निपुण होते हैं, यह निर्भर करते हैं। अब जल संरक्षण, जल यानी पानी, इसके उपाय क्या होते हैं? तो जल संरक्षण के उपाय, नदी के जल में गंदगी ना करें, कारखानों के अपशिष्ट पदार्थ को नदी के पानी में ना मिलाएं, नदी में या जल के स्रोतों में, और जल का दुरुपयोग ना करें। अब यहाँ पर हमने जल संरक्षण, अब वन संरक्षण क्यों आवश्यक है? क्योंकि वन हमारे दैनिक जीवन या मानव जीवन के लिए बहुत अति आवश्यक है या अति उपयोगी है, इसलिए मन वन हमारे लिए आवश्यक है। देखते हैं इसमें वनों का वनों का संरक्षण बहुत आवश्यक है क्योंकि हमारे वन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उनके कई लाभ हैं। जैसे वनों से हमें ईंधन के रूप में लकड़ी प्राप्त होती है, वनों से हमें रोजगार प्राप्त होता है और शहद, गोंद, जड़ी बूटी आदि वनों से हमें प्राप्त होते हैं। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न इस चैप्टर में से कवर करें, इसके बाद हम अगले वाले चैप्टर को देखते हैं। अगला वाला चैप्टर है हमारा वन एवं जैसे हमने संसाधन के बारे में पढ़ लिया, संसाधन संसाधन एवं वन एवं वन्य जीव संसाधन, अब जल संसाधन, ये हमारे चैप्टर चल रहे हैं जिनमें से दो दो अंक के एक एक अंक के प्रश्न आने वाले हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं एजेंडा 21 क्या है। तो एजेंडा 21 यहाँ घोषणा सन उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के शहर रियो डी जेनेरो संयुक्त राष्ट्र संघ ने पर्यावरण, क्योंकि हम अब वन के बारे में पढ़ रहे हैं तो वन वाले चैप्टर में से आपका दो ऑब्जेक्टिव और वन संसाधन वाला दो ऑब्जेक्टिव, क्योंकि मैंने इसमें कॉमन करके सारे के सारे भूगोल के प्रश्न दिए हैं जो जो चैप्टर वाइज मैं आपको बता रहा हूँ। राष्ट्र पर्यावरण विकास सम्मेलन के तत्वावधान में राष्ट्र अध्यक्षों द्वारा स्वीकृत किया गया। इसका उद्देश्य भूमंडलीय सतत पर्यावरणीय विकास हासिल करना, मतलब सीधी भाषा में बोला जाए तो एजेंडा एक्ट पर्यावरण की सुरक्षा के लिए एक सम्मेलन जारी किया गया था या बनाया गया था जो उन्नीस सौ बानवे में किया था। अब हम देखते हैं स्वामित्व के आधार पर संसाधन के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से। तो स्वामित्व के आधार पर संसाधन चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक, निजी, जो स्वयं किसी व्यक्ति के व्यक्ति के अधीन होते हैं वो निजी संसाधन होते हैं। फिर सार्वजनिक जो सरकार के स्वामित्व में होते हैं, राष्ट्र जो राष्ट्र लेवल पर होते हैं, और अंतर्राष्ट्रीय जो विदेशी और राष्ट्र दोनों में चलते हैं। अब हम चैप्टर दो की बात करते हैं। ये चैप्टर एक हमने संसाधन विकास के बारे में प्रश्न पढ़े। अब चैप्टर दो की बात करते हैं, वन एवं वन्य जीव संसाधन। तो वन एवं वन्य जीव संसाधन के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ, जिसमें से आपके दो विकल्प हैं और एक दो नंबर का प्रश्न है। तो यहाँ पर प्रश्न पढ़ते हैं आरक्षित वन। तो आरक्षित वन वह वन है, वन और वन्य जीव संसाधन संरक्षण की दृष्टिकोण से सर्वाधिक मूल्यवान है। यहाँ पर वन्य को सुरक्षा दी जाती है। फिर रक्षित वन वन्य भूमि में जो अधिक क्षरण से बचाई जाती है और आवर्गीकृत सरकार व्यक्ति के निजी समुदाय में प्रदान करते हैं। अब हम अगले वाले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ से छोटे-छोटे प्रश्न आने वाले हैं दो अंक के। तो दो अंक के प्रश्न में आपको अध्याय दो के पढ़ के बताता हूँ या समझा देता हूँ। पहला वाला, किसी क्षेत्र की वनस्पति को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से होते हैं? वहाँ की मौसम, वहाँ की जलवायु, वहाँ की मिट्टी, वहाँ के समुद्र तल की गहराई, ये प्रभावित उसको कर सकते हैं। अब प्राकृतिक आधार पर वनों को कितने भागों में बांटा गया है? तो वनों को तीन भागों में बांटा गया है। एक उष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन और एक मैंग्रोव वन। चार आपका हो गया कटीले वन। अब तीसरा देखते हैं, उन प्राणियों के नाम बताइए जो विलुप्त होने की कगार पर है, जो मतलब समाप्त होने की कगार पर है। तो शेर, चीता, सोन चिड़ैया, गेंडा आदि ये समाप्त होने की कगार पर है। पारिस्थितिक तंतु से आप क्या समझते हैं? तो भौतिक, जैविक, पर्यावरण और उसमें रहने वाले जीव सम्मिलित हैं, पारिस्थितिक तंतु कहलाते हैं। सागौन, चंदन, बबूल के वृक्ष के एक एक उपयोग बताए। तो सागौन से हमें क्या फर्नीचर के लिए इमारती लकड़ी, गेट, दरवाजे आदि बनाए जा सकते हैं। चंदन से अगरबत्ती, गूगल आदि, और बबूल से दंतमंजन जो हम उपयोग करते हैं पेस्ट के रूप में, उनका उपयोग किया जाता है।
औषधि पौधे के नाम बताइए। तो हम सब जानते हैं हमारे घर में उपस्थित होते हैं ये सब, तुलसी, नीम, जामुन, बबूल, अर्जुन, ये हमारे औषधि पौधे हैं। अब देखते हैं जीव आरक्षित क्षेत्र किसे कहते हैं। तो जैव विविधता की रक्षा जो करते हैं ऐसे क्षेत्र निर्धारित कर दिए जाते हैं, वहाँ पर जीवों की रक्षा की जाती है, वो जीव आरक्षित क्षेत्र है। मध्य प्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान का नाम कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, मंडला, बांधवगढ़, उमरिया, है ना, माधव, पन्ना, पन्ना, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना में उपस्थित है, जहाँ हीरे की खानें उपस्थित है। अब हम प्रश्न पढ़ते हैं जैव विविधता को प्रभावित करने वाले कारक। तो जैव विविधता को कौन कौन से कारक? नंबर एक, फर्नीचर के लिए लकड़ी की मांग बढ़ रही है जिससे पेड़ कट रहे हैं, और जलाव, जलाव के कारण लकड़ी का प्रयोग ज़्यादा हो रहा है जिससे जलाऊ लकड़ी के लिए वृक्ष को कटाया जाता है। तो ये हमारे दो कारण हमने बता दिए गए। अब हमें संकट, संकटग्रस्त जाति से क्या अभिप्राय? तो वे जातियां जो विलुप्त होने का खतरा है, यानी कि वो धीरे-धीरे नष्ट होती जा रही है, जिन विषय परिस्थिति के कारण उनकी संख्या बहुत कम हो गई है, यदि वे उन पर यदि सुरक्षा नहीं की गई तो इन जातियों को जीवित रहना कठिन है। ये नारी गलत है यहाँ पर, है ना। तो ऐसे काला हिरण, मगरमच्छ, जब जैसे हम देखते हैं हमारे जंगलों में हिरण का झुंड होता है, उसके अंदर बहुत सारे हिरण होते हैं और उसमें एक ही हिरण काला हिरण होता है, तो यहाँ पर वो संकटग्रस्त जाति में आ गए। प्रोजेक्ट टाइगर योजना क्या है? तो प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व विश्व की एक बेहतरीन वन या शेर या टाइगर के लिए शुरुआत की गई थी। इसका शुरुआत हुआ था उन्नीस सौ तिहत्तर में। जो, जो बाघ हैं वो संकटग्रस्त हैं, मतलब वो नष्ट होने वाले हैं, उन्हें बचाने के लिए यहाँ पर एक बड़ा सा एक जगह बनाई जाती है, वन क्षेत्र, जिसको आरक्षित किया जाता है ताकि उसका उनका शिकार ना कर सके और उनकी सेफ्टी रखी जाती है। यह प्रोजेक्ट टाइगर है। अब आवर्गीकृत वन, मैंने इस, इन चैप्टरों में अंक वाइज ही आपको प्रश्न दिए हैं ताकि वो जितने अंक के प्रश्न हैं उतने बड़े आपको लिख के आने और शब्द सीमा का विशेष ध्यान रखना है। ऐसे वन जो बंजर भूमि को सरकार, व्यक्ति और समुदाय को स्वामित्व होता है वो आवर्गीकृत वन कहलाती है। वनों की कटाई के दो परोक्ष परिणाम बताइए, मतलब वनों को काटने पर हमें क्या परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। तो वनों की कटाई के नंबर एक, कई मूल जाति और वनों पर आधारित समुदाय निर्धन होते जा रहे हैं और आर्थिक रूप से हाशिए पर पहुंच गए, मतलब उनकी स्थिति ये हो गई उन्हें खाने के लिए अनाज भी नहीं मिल रहा है, क्योंकि वहाँ पर वनों में रहने वाली जातियाँ धीरे धीरे क्या हो रही है, नष्ट होती जा रही है। अब दूसरा वाला देखते हैं, कई महत्वपूर्ण वनस्पति और औषधियाँ, जानवर आदि प्रकार की जाति वहाँ से विलुप्त हो गई है और विलुप्त होने की कगार पर है। आगे बढ़ते हैं, एकल वृक्ष जाति के बड़े पैमाने पर रोपण करने का क्या खतरा सामने आया है? तो कुछ पर्यावरणीय विशेषज्ञों के अनुसार भारत के कई क्षेत्रों में संवर्धन, वृक्षारोपण अर्थात वाणिज्य की दृष्टि से कुछ एकल वृक्ष जाति के बड़े पैमाने पर रोपण करने से पेड़ की दूसरी जाति खत्म हो रही है। उदाहरण के तौर पर हिमालय में चीड़ पाइन के रोपण से हिमालय में ओके रेडोड वनों का समापन हो रहा है, वो खत्म हो रहे हैं। फिर U U I U N C का अर्थ क्या है? तो इसका I N U C का अर्थ है अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण और प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करना, बचाव करना, उनको रोके रखना। भारत में जैव विविधता और कम करने वाले कोई दो उपाय बताने। तो ऐसी जैव, देखो शहरों से लकड़ी के फर्नीचर का शौक होता है जिसकी मांग लगातार बढ़ने के कारण वनों का विनाश हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए तो जैसे ही वन कट रहे हैं तो कहीं जीवों का नुकसान हो रहा है, वहाँ पर वो धीरे धीरे विलुप्त हो रहे हैं। दूसरा वाला, हमारी कॉलोनियों के आसपास लगभग पिचहत्तर परिवार झोपड़ी झोपड़पट्टियों में रहते हैं। वे लकड़ी का ईंधन का उपयोग करते हैं, जला जलाने के लिए, जलाऊ लकड़ी के लिए लकड़ी का का उपयोग करते हैं जो जंगल से काट कर लाते हैं और जंगलों को धीरे धीरे वो समाप्त करते हैं। तो इनके दो पॉइंट हम पढ़े। अब जैव विविधता में कमी कैसे ला सकते हैं, इनके उपाय। तो लोगों को प्लास्टिक के फर्नीचर खरीद कर लकड़ियों की या वनों की बचत करनी चाहिए। सरकार द्वारा शिकार पर रोक लगाकर जो कानून बनाया जाए और उस पर उसे तोड़ने वालों पर सख्त जुर्माना या सख्त नियम लागू करने चाहिए। यहाँ से मुझे केवल आपको दो दो पॉइंट बताने हैं, बड़े प्रश्न हमने आपको बताए हैं, आप चाहें जो पॉइंट इसके कर सकते हैं। अब हम जल संसाधन की बात करते हैं। तो जल संसाधन में आपका एक अंक का विकल्प आने वाला है और वो विकल्प मैंने पुराने वीडियो में आपके समझा दिए हैं और यहाँ पर भी मैंने विकल्प आपको दिए हैं, तो वो ध्यान से पढ़ें और इनको आप देख सकते हैं। तो ये विकल्प पुराना वीडियो देखने के लिए उस वीडियो की लिंक मैं भूगोल नाम से आपको डिस्क्रिप्शन में भूगोल वस्तुनिष्ठ प्रश्न करके मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अब मैं आपको एक शब्द में उत्तर भी उसी में मैंने आपको समझा दिए संपूर्ण, यहाँ पर सत्य सत्य भी। इससे इसके अगले अध्याय की बात करते हैं। तो अगले अध्याय में हम कृषि से संबंधित बात करते हैं। तो कृषि में देखते हैं कृषि में क्या-क्या आपके प्रश्न आने वाले हैं। यह अध्याय हमारा तीन स्टार्ट हो गया है। अध्याय तीन का नाम है इसमें भूगोल के अंदर अध्याय चार कृषि। कृषि के अंदर से एक आपका दो अंक का एक प्रश्न आने वाला है और एक विकल्प आने वाला है। तो एक प्लस दो टोटल हमारे कृषि के अंदर से तीन अंक आने वाले हैं। तो तीन अंक मतलब छोटे-छोटे प्रश्न आपके आने वाले हैं। यहाँ पर देखते हैं राजस्थान के अर्थ अर्ध शुष्क दोनों क्षेत्र में वर्षा का जल संग्रहण की किस प्रकार की विधि है। तो राजस्थान में अर्ध शुष्क क्षेत्र में टंका या भूमिगत टैंक, टंका भी बोलते हैं उसको, भूमिगत जमीन के अंदर एक टैंक बनाया जाता है जिसमें वर्षा के जल को इकट्ठा किया जाता है। जोहड़, खादीन, टंका विधि द्वारा किस प्रकार से प्रदेश में जल संग्रहण किया जाता है। तो यहाँ पर राजस्थान वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर सभी जगह पे रखा जाता है। तो जल संसाधन के ऑब्जेक्टिव ये चल रहे हैं। अब यहाँ पर बहुउद्देशीय परियोजना का एक उदाहरण बताइए। तो इंदिरा सागर परियोजना बहुउद्देशीय परियोजना है। जल नवीनीकरण संसाधन क्या है? तो जल का नवीनीकरण संसाधन, जल एक नवीनीकरण संसाधन है, इसमें अनवीनीकरण है, नवीनीकरण। जल दुर्लभता क्या है? तो किसी भी क्षेत्र में लंबे समय तक पानी की कमी होना जल की कमी या जल दुर्लभता कहलाती है। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पर कृषि वाले चैप्टर को हम देखते हैं। तो कृषि वाला चैप्टर यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा, एक विकल्प और एक दो नंबर का प्रश्न। तो हम देखते हैं यह हमारा चौथा वाला चैप्टर है इस, इस भूगोल का, हमारी इकाई का। अब यहाँ पर कृषि क्या होती है? तो कृषि फसलों, फलों, फूलों, पशुपालन आदि कार्यों के कृषि के अंतर्गत आते हैं। कृषि के सोपान बताइए। तो कृषि में जुताई करना, बुआई करना, निंदाई करना, मतलब कृषि में क्या-क्या काम होते हैं, सिंचाई करना, खाद डालना, खाद या उर्वरक, कीटनाशक के रूप में, कटाई के रूप में और दलाई के रूप में। अब हम देखते हैं जीवन निर्वाह कृषि पर किस प्रकार से होता है। तो इसका उद्देश्य कृषि करने, कृषि करके जीवन निर्वाह या अपनी जीवन की याचिका चलाना, जीवन चलाने वाले परिवार का पोषण करने के लिए कृषि की जाती है, अपने परिवार का पोषण। वाणिज्य कृषि, इसमें कृषि उद्देश्य व्यापार, व्यवसाय, लाभ कमाना और खेती का बड़ा आकार देना, ये वाणिज्य कृषि होती है। पर्वती शब्द क्या है? परती, परती शब्द क्या है? तो परती शब्द का अर्थ जमीन को खाली छोड़ना, उसको पड़ती कहते हैं। जैसे हम कहते हैं ना, हमारी इतनी भूमि पड़ी हुई है, पड़त है, पड़त, जिसको हम गांव की भाषा में सीधी भाषा में बोलते हैं। झूम खेती क्या है? तो झूम खेती कर्तन दहन खेती को झूम खेती कहते हैं। तो झूम खेती की यहाँ पर परिभाषा बतानी है हमें। तो झूम खेती में जंगलों को काटकर जला दिया जाता है, फिर कुछ समय बाद वहाँ पर कृषि की जाती है, उसे कर्तन या दहन खेती कहते हैं, उसी को झूम खेती कहते हैं, जिससे कई प्रकार से हमारे जंगल का दोहन हो रहा है, जो लोग इसको काट कर उसकी खेती करते हैं। गहन खेती, एक बड़े भूभाग पर खेती की जाती है और उसमें रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक आदि को उपचारित किया जाता है, उसे हम कहते हैं अधिक निवेश कमाना या लाभ कमाना। वाणिज्यिक कृषि, वाणिज्यिक कृषि हमारी व्यापारिक रूप से इसका दूसरा नाम उद्देश्य या लाभ प्राप्त करना। रोपण, जब एक नर्सरी में छोटे-छोटे पौधों को तैयार किए जाते हैं वो रोपण की जाती है। जब किसी एक फसल को एक बड़े भूभाग क्षेत्र में लगाई जाती है, जैसे चाय, कॉफ़ी, ये रोपण कृषि कहलाती है। चाय उत्पादक में सबसे अधिक कहाँ? असम में। रबी की फसल का दूसरा नाम है जाड़े की फसल, जो ठंड के समय में आती है। रबी की फसल के प्रमुख नाम गेहूं, चना, मटर, सरसों। अब जाड़े की फसल या रबी की फसल, रबी मतलब ये जो ठंड के महीने में चलती है वो फसल, और खरीफ मतलब जो खप खप, खा से खरीफ और खा से खप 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 यानी वर्षा ऋतु में यदि वो फसल वर्षा ऋतु में बोई जाती है तो ठंड। अब खरीफ की फसल जैसे कपास, धान, मक्का, सोयाबीन, ये मुख्य रूप से खरीफ की फसल है। जायद की फसल, वे फसलें जो रबी और खरीफ दोनों में मिलकर बोई जाती है वो जायद फसलें कहलाती है, जैसे सब्जी, तरबूज, सब्जी लगाई जाती है और ये हमारी जायद की फसल में आती है। चकबंदी क्या है? तो खेती को छोटे-छोटे टुकड़ों के साथ मिलाकर जोड़कर कृषि करना, ये चकबंदी कहलाती है। हरित क्रांति, हरित क्रांति का मतलब यह होता है अच्छे उन्नत खाद, बीज, उर्वरक, सिंचाई आदि के माध्यम से बड़े पैमाने पर उत्पादक लेना हरित क्रांति का एक उद्देश्य है। सुनहरा रेशा, जूट या पटसन को सुनहरा रेशा कहा जाता है। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है। इसको मिल्क मैन या हरियाणा में करनाल में यहाँ पर इसका मुख्यालय है। खाद्य सुरक्षा क्या है? खाद्य को लंबे समय तक सुरक्षित रखना। खाद्यान्न मतलब वे फसलें जो खाने योग्य या उपयुक्त होती है वो खाद्यान्न फसलें कहलाती है। अब इस चैप्टर के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको बताने वाला हूं। पहला वाला प्रश्न इसमें बफर स्टॉक। तो बफर स्टॉक यदि किसी देश में समस्या आती है, संकट उत्पन्न होता है, तो वहां पर वहां की सरकार या वहां पर भंडारण रखने के लिए कुछ गोडाउन से बनाए जाते हैं, वहां पर भंडारण किया जाता है ताकि संकट के समय में उस खाद्यान्न को कम कीमत पर या न्यूनतम समर्थन मूल्य पर, समर्थन मूल्य वो होता है जहां पर उसकी कीमत फिक्स कर दी जाती है और उससे ज़्यादा उसकी कीमत नहीं ली जाती है, सरकार देती है, वही आपका बफर स्टॉक कहलाता है अपनी भाषा में ये सिंपली। अब रबी और खरीफ की फसल, खरीफ का मतलब होता है खप खप, यानी कि वर्षा ऋतु में बोई जाती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं मानसून, मानसून ऋतु यानी कि वर्षा ऋतु के आगमन के साथ बोई जाती है और यहाँ पर ठंड के समय में बोई जाती है। खप खप यानी कि बरसात की फसल कौन कौन सी है? तो बरसात की फसल है हमारी ज्वार, मक्का, कपास और मुख्य रूप से सोयाबीन। तो सोयाबीन के साथ में हम मक्का बोते हैं और मक्का, ज्वार, बाजरा और कपास यहाँ बोई जाती है बारिश के समय। और यहाँ पर गेहूं मुख्य रूप से खाद्यान्न फसल, चना, सरसों, मटर आदि। अच्छा, यह इसका तरीका ये है, ये वर्षा के जल की आवश्यकता होती है, इसमें वर्षा के जल की आवश्यकता नहीं होती। ये हमने चार पॉइंट, जिसमें से आपको दो पॉइंट याद करने हैं। हरित क्रांति, हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य है अच्छे उन्नत किस्म के बीज का इस्तेमाल करें, खाद एवं उर्वरक का इस्तेमाल करें और कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पादन के तरीके को अपनाएं या उत्पादन ले। इस प्रकार से आप इसमें हरित क्रांति में लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं खनिज। तो खनिज वाला हमारा अगला चैप्टर स्टार्ट हो गया है। तो खनिज हमारा पांचवा चैप्टर है, जिसमें खनिज में हमारे ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आने वाले हैं। तो खनिज संसाधन और विनिमय उद्योग, तो यहाँ पर खनिज में कौन-कौन से ये प्रश्न हमारे दिए गए हैं खनिज वाले चैप्टर में। खनिज संरक्षण क्यों आवश्यक है? तो खनिज संरक्षण इसलिए आवश्यक है हमारे लिए क्योंकि यहाँ पर भूगर्भ से खनिज की मात्रा असमान रूप से कहीं पर मिलती है, कहीं पर कम मिलती है, वे खनिज अनवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं। अब यहाँ पर अवसादी चट्टान क्या है? तो अवसादी चट्टान में खनिज पाए जाते हैं, इसके निर्माण के लिए क्षैतिज परत के अंदर से निकलते हैं। कौन कौन से खनिज दंतमंजन में काम आते हैं, जैसे आप जान सकते हैं अधिकतर हम टूथपेस्ट में खनिज जीवन प्रक्रिया प्रक्रिया चल रही है, सभी सजीव वस्तुएँ खनिज की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए यहाँ पर हम इसको दांत साफ करने के लिए फ्लोराइड दांत को गलाने से रोकता है और फ्लोराइड नामक खनिज से प्राप्त होता है। अधिकतर दंतमंजन में टाइटेनियम ऑक्साइड सफ़ेद बनाने के लिए मिलाया जाता है। भारत में खनिज संसाधन के संरक्षण के कोई उपाय बताइए आप, परंपरागत या गैर परंपरागत। तो परंपरागत स्रोत वह स्रोत होते हैं जो परंपरागत पर, वे स्रोत जो ऊर्जा का उपयोग करने पर बहुत पहले आ गए हैं और ये पहले नहीं आए। तो हम आगे की तरफ इन प्रश्नों को तैयार करके लाए हैं, तो पूरा का पूरा भूगोल आपको तैयार करवाने वाले हैं। तो अब हम परंपरागत स्रोत के बारे में पढ़ा एक पॉइंट। अब दूसरा देखते हैं, जैसे लकड़ी, उपले, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, जल विद्युत, ताप विद्युत, ये परंपरागत स्रोत में आते हैं। अब गैर परंपरागत स्रोत वैसे स्रोत जिनका उपयोग हाल ही में वर्षों में शुरू हुआ, ये जब पहले से हम उपयोग करते हैं, जो हमारी परंपरा चली आ रही पौराणिक पद्धति से, जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारी ऊर्जा, बायोगैस, है ना, ये ऊर्जा संसाधन कभी समाप्त ना होने वाले हैं और ये प्रायः प्रदूषण भी नहीं करते हैं। अब यहाँ पर ताप विद्युत ऊर्जा और जल विद्युत ऊर्जा, ताप विद्युत ऊर्जा यानी कि कोयला, खनिज तेल यानी गर्माहट, और जल विद्युत ऊर्जा यहाँ प्रमुख, इसका इसमें बनाने का प्रमुख साधन जल है और इसमें कोयला प्रमुख साधन है। यहाँ विद्युत बनाने के लिए बड़े-बड़े तापघर बनाए जाते हैं और इसमें विद्युत बनाने के लिए नदियों पे बड़े-बड़े बांध बनाकर, जैसे टिहरी बांध, गांधी सागर बांध, ओंकारेश्वर का जो डैम है एमपी में वो बांध, इससे जल का। खनिज क्या है? तो सामान्यतः वे पदार्थ जो खनन या खुदाई के दौरान मिलते हैं वो खनिज कहलाते हैं। यहाँ तक दो अंक का प्रश्न हो गया, जैसे कोयला, पेट्रोलियम, लोहा आदि हमारे खनिज में आते हैं। लोहा और अलोह खनिज के बारे में बताना है। तो लोहा खनिज, लोहा खनिज वे खनिज होते हैं, वैसे खनिज जिनमें लोहे का अंश या लोहे की मात्रा पाई जाती है वो लोहा खनिज कहलाते हैं। अलोह खनिज, अलोह खनिज वैसे खनिज जिनमें लोहा का अंश नहीं होता वो अलोह खनिज कहलाते हैं। तो वैसे हमने लोहा और अलोह खनिज पढ़ा। अब मैग्नीशियम के उपयोग, तो मैग्नीशियम के दो उपयोग हमें बताने हैं, ब्लीचिंग पाउडर में और कीटनाशक दवाई के रूप में ये मैग्नीशियम के उपयोग है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? मुख्य रूप से मध्य प्रदेश सत्ताईस है ना, सत्ताईस प्रतिशत, महाराष्ट्र पच्चीस प्रतिशत, ओडिशा पच्चीस प्रतिशत, कर्नाटक ग्यारह प्रतिशत, आंध्र प्रदेश दस प्रतिशत। ये अब यहाँ पर कुछ मानचित्र दिए हैं और ये आपके इसमें से मानचित्र वाला क्वेश्चन है, तो मानचित्र वाले क्वेश्चन में हमारा कितने अंक का आने वाला है? चार अंक का एक प्रश्न आने वाला। तो मानचित्र में तारापुर ये कहाँ पर है, तो ये सारे के सारे प्रश्न देखें और मानचित्र में यहाँ पर भरे हुए हैं, ये आप ध्यान से इनको देख सकते हैं और आपको पता लगाना है कहाँ कहाँ मानचित्र में क्या क्या कौन कौन सी जगह पाई जाती है। मैंने मानचित्र आपको दे दिया है और आपके स्वयं के पास भी मानचित्र है तो उसमें से आप देख कर भी वहाँ टिक लगाएं। केवल आपको इतना ध्यान रखना है जैसे तारापुर है तो तारापुर कौन से राज्य में ये ध्यान रखना और कौन सा राज्य कहाँ पर आता है, तो इस साइड में आता है। जैसे मध्य प्रदेश का बीचों बीच में हमारा भोपाल आता है तो भोपाल यहाँ लिखना है। तो इस प्रकार से हमें ऐसा कुछ याद करने की जरूरत नहीं, केवल ध्यान रखना है। तो इस अध्याय में से जो खनिज एवं ऊर्जा संसाधन है, इसमें से आपके हमने चार अंक का एक प्रश्न और तीन अंक का एक प्रश्न, तो तीन अंक के लिए मैंने गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत ये सभी समझाए और चार अंक के लिए आपका मानचित्र आपको बताया, तो चार हमने मानचित्र बता दिए। अब हम छठे वाले अध्याय की तरफ बढ़ते हैं। छठे वाले अध्याय का नाम है हमारा विनिर्माण उद्योग। तो विनिर्माण उद्योग आपका टोटल मिला के तीन अंक का प्रश्न आने वाला है और वस्तुनिष्ठ प्रश्न हमारा एक अंक का आने वाला है। तो हम देखते हैं यहाँ पर एक प्लस तीन टोटल मिला के चार अंक। अब विनिर्माण की बात करें तो औद्योगिकों के बारे में पढ़ते हैं। तो औद्योगिकी प्रदूषण कैसे फैलाता है, तो यहाँ पर उद्योग का देश की आर्थिक स्थिति में बड़ा महत्व योगदान है, लेकिन यहाँ से कई प्रकार के नुकसान भी हमें झेलने पड़ते हैं, जैसे कि वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण और तापीय प्रदूषण। तो किस प्रकार से होते हैं यह प्रदूषण, यहाँ पर आपको इनके तीन तीन पॉइंट याद करने हैं। वायु प्रदूषण, तो उद्योगों से निकलने वाली जो गैसें होती हैं वो वायु को प्रदूषित करती है और हमारे स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डलता है। उससे हम वायु के प्रदूषण होने से, धुआं मिलने से हमारी पूरी की पूरी वायु दूषित हो जाती है। जल प्रदूषण, यहाँ पर जल में अनावश्यक पदार्थ मिलाने से या जल के स्रोत के पास कूड़ा करकट मिलाने से। भूमि प्रदूषण, यदि भूमि के अंदर वैसे रासायनिक पदार्थ मिला दिए जाएं जैसे वो नष्ट नहीं होते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल, जैसे कि वो भूमि की उर्वरक शक्ति को नष्ट करते हैं और वहाँ आपको भूमि की उर्वरक शक्ति का को नष्ट करने के कारण वहाँ फसल उपजाऊ नहीं हो पाती है। ध्वनि प्रदूषण, यानी कि इससे उत्तेजना बढ़ती है, सुनने की क्षमता कम हो जाती है और रक्तचाप बढ़ जाता है। तापीय प्रदूषण, कारखानों से या रसोई घर से गर्म जल ठंडे जल में मिल जाता है और नदी तालाबों में छोड़ दिया जाता है, जिससे तापीय प्रदूषण फैलता है। स्वामित्व के आधार पर उद्योगों के प्रकार बताइए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न आपकी एग्जाम के लिए ये। तो स्वामित्व के आधार पर उद्योग यहाँ पर चार वर्गों में बांटा गया है। सार्वजनिक उद्योग, एक होता है निजी उद्योग। सार्वजनिक उद्योग वे उद्योग जो सरकार के स्वामित्व में होते हैं सार्वजनिक उद्योग कहलाते हैं, जैसे भारतीय रेल, लोहा, इस्पात, ऐसे लिखना है आपको। निजी उद्योग किसी भी एक विशेष निजी व्यक्ति के स्वामित्व में होते हैं और उस व्यक्ति का उद्देश्य होता है लाभ प्राप्त करना, जैसे कंपनियों के नाम डाबर उद्योग, टेस्को कंपनी। अब संयुक्त उद्योग यानी सरकार और निजी स्वामित्व में होते हैं, ये हमारे कौन से उद्योग कहलाते हैं? संयुक्त उद्योग, जैसे oil India limited, Indian oil limited, ये सरकार। सहकारी उद्योग वे उद्योग जिनका स्वामित्व कच्चे माल की पूर्ति के लिए किया जाता है वो हमारे सहकारी उद्योग कहलाते हैं, है ना।
अब हम अगला वाला प्रश्न पढ़ते हैं। संकलित इस्पात उद्योग, मिनी इस्पात उद्योग में समान अंतर बताइए। तो यहाँ अंतर आपके, आपको तीन अंतर पढ़ने हैं, ये आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण। आधारभूत उद्योग क्या है? तो वे उद्योग जिनके उत्पादक कच्चे माल और दूसरे उद्योग पर निर्भर होते हैं या आधारभूत उद्योग कहलाते हैं। उदाहरण के लिए विनिर्माण संचालन काम जैसे लोहा, इस्पात, प्रगलन, एल्यूमिनियम, यानी कि इनसे बनाना। अब उद्योग को प्रभावित कच्चे माल की प्राप्ति, शक्ति साधन और उपयुक्त में उपयुक्त जलवायु मिलनी चाहिए। उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले तीन कारण, यहाँ पर हमें श्रम देना होता है, बाजार की आवश्यकता होती है और परिवहन एवं संचार की सुविधाएं होती है। अब सार्वजनिक एवं निजी उद्योग क्या होते हैं? सार्वजनिक उद्योग वे जो सरकार के स्वामित्व में होते हैं, सार्वजनिक उद्योग कहलाते हैं। निजी उद्योग कुछ विशेष व्यक्तियों के स्वामित्व में होते हैं। इसमें उत्पादक तथा व्यापार सरकार का नियंत्रण होता है और इसमें उत्पादक और व्यापार वितरण विशेष व्यक्ति, फार्म, कंपनी का नियंत्रण होता है। तो इस अध्याय में मैंने आपको संपूर्ण भूगोल का सॉल्यूशन प्रोवाइड किया है और जो लास्ट पार्ट है वो ऑब्जेक्टिव है और ऑब्जेक्टिव का उस पार्ट का नाम है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में, उसकी मैंने ऑब्जेक्टिव की पूरी की पूरी वीडियो एक वीडियो बना दी है जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। यदि आपने हमारे वीडियो को अंत तक देखा है, वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी प्रकार मैं सामाजिक विज्ञान के वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा, जिनकी प्लेलिस्ट बना दी, प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो अगले वीडियो में हम जल्द मिलते हैं आपको। टाटा, बाय बाय, जय हिंद साथियों।